हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, भारतीय संविधान की इस सीरीज में आज का हमारा सेशन होगा निर्वाचन आयोग। जी हां दोस्तों, Election Commission of India पर आज हम पूरे विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, जिसमें इसके प्रत्येक पहलू को पूरे विस्तार से और व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, सेशन को आगे मैं कंटिन्यू करूं उससे पहले आप लोगों को स्पष्ट कर देना चाहता हूं, जो नए स्टूडेंट है वो जान ले दोस्तों कि हमारे सभी सेशन, सभी क्लासेस पूरे क्रम अनुसार होती है, टॉपिक वाइज टॉपिक होती है। इस तरह से नहीं कि बीच में से कोई सा भी टॉपिक उठाकर लेकर आ गए और आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया, ऐसा नहीं दोस्तों। जिस सब्जेक्ट को हम उठाते हैं उस सब्जेक्ट को पूरे क्रम अनुसार टॉपिक वाइज टॉपिक आपको प्रोवाइड करते हैं, साथ ही साथ कि मैं उसकी नोट्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करते हैं, जिससे आपकी स्टडी, आपका अध्ययन बहुत ही बेहतरीन तरीके से हो सके और एग्जाम के टाइम पे आप हमारे नोट्स के माध्यम से शॉर्ट टाइम में, कम समय में अधिक डाटा का रिवीजन कर पाए और इफेक्टिव तरीके से आंसर राइटिंग कर पाए, जिससे कि आप बेहतरीन नंबरों की उम्मीद रख सकते हैं एग्जाम में। आइए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। आज के सेशन में हम विशेष रूप से चर्चा करने वाले हैं दोस्तों Election Commission की, है ना, Election Commission of India की। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अभी, अभी बताया कि सभी सेशन हमारे टॉपिक वाइज टॉपिक चलते हैं, जिसमें इस टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए दोस्तों फोर्थ यूनिट का यूनिट चार में न्यायपालिका को, अर्थात पहला टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं। न्यायपालिका के अंतर्गत दोनों न्यायालय को हम समझ चुके हैं, सर्वोच्च और उच्च न्यायालय को पूरे विस्तार और व्यवहारिक रूप से समझने का हमने इसको प्रयास किया है। इसके बाद दोस्तों जो अन्य संवैधानिक निकाय हैं, जो संवैधानिक आयोग है, उस पर अब हमारी चर्चा प्रारंभ हो चुकी है, जिसमें हमने सबसे पहले उठाया है निर्वाचन आयोग को। क्लियर है? निर्वाचन आयोग के बाद में दोस्तों केंद्रीय लोक सेवा आयोग अर्थात की यूपीएससी, यूपीएससी, उसके बाद में हम देखेंगे एसटीएससी आयोग और उसके बाद राज्य लोक सेवा आयोग को, स्टेट पीसीएस को। क्लियर है ना? तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे चार सेशन इसकी इस, इस यूनिट में और आएंगे, उसके बाद में हम फिफ्थ यूनिट पर मूव कर जाएंगे। प्रयास है कि जल्दी ही इस सेशन को कवर कर, इस पूरे सब्जेक्ट को कंप्लीट ही कर लेंगे। दोस्तों आज के टॉपिक से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा, जिससे कि आपका एक दृष्टिकोण क्लियर हो जाए कि आपको किस आंसर की खोज आज के इस टॉपिक में रहने वाली है, है ना। आइए तो दोस्तों समझ लेते हैं कि आज के पूरे टॉपिक में हम किन-किन बिंदुओं पर फोकस करेंगे, जिससे कि आपका अध्ययन एकदम ट्रांसपेरेंसी के साथ चले। सबसे पहले हम दोस्तों इसके अंतर्गत बात करेंगे निर्वाचन आयोग के सामान्य तथ्य की, जानेंगे कि निर्वाचन आयोग एक्चुअल में क्या है, है ना। एक बेसिक सा अध्ययन इसके अंतर्गत हम करने वाले हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि इस निर्वाचन आयोग का संगठन कैसे होता है, इसकी रचना कैसे होती है। क्लियर है? और इसी के अंतर्गत दोस्तों हम इन तीन प्रावधानों पर चर्चा करेंगे कि संविधान के अंदर, संविधान के अंतर्गत दोस्तों Election Commission of India का क्या प्रावधान किया गया है संविधान के अंतर्गत, इसके बाद में इसकी व्यवहारिक स्थिति क्या है और इसके अलावा इस चुनाव आयोग के कार्य क्या है।
इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों कि इसकी स्वतंत्रता के लिए क्या प्रावधान किए गए संविधान में। स्वतंत्रता के लिए क्यों भाई, स्वतंत्रता तो इसकी बहुत आवश्यक है। अगर चुनाव आयोग में आयोग अगर न्यायपालिका की तरह स्वतंत्र नहीं होगा तो कई प्रकार की बुराइयां इसके अंतर्गत आ जाएगी, जो जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली स्थिति शासन व्यवस्था के अंतर्गत पनपने लग जाएगी अगर चुनाव आयोग स्पष्ट और स्वतंत्र नहीं होगा तो, ठीक है ना। इसलिए हमारे संविधान निर्माताओं ने चुनाव आयोग की स्वतंत्रता के विशेष प्रावधान किए हैं संविधान के अंतर्गत। इसके बाद एट लास्ट में दोस्तों हम निष्कर्षों पर चर्चा करेंगे। आइए शुरू करते हैं फटाफट सेशन को। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी व्याख्या की, निर्वाचन आयोग की व्याख्या की। तो अगर दोस्तों अगर हम बात करें विश्व के किसी भी शासन व्यवस्था की, तो प्रत्येक शासन व्यवस्था की अलग अलग प्रक्रियाएं होती है चुनाव करवाने की। बिना चुनाव के, बिना निर्वाचन के ऐसा आज विश्व में कोई ऐसा देश नहीं है जो बिना निर्वाचन के अपनी सरकार का गठन करता हो। तो प्रत्येक शासन, प्रत्येक देश की शासन व्यवस्था में एक चुनाव प्रक्रिया अवश्य होती है। ये अलग बात है कि कौन किस प्रकार की चुनाव प्रक्रिया अपनाता है। लेकिन दोस्तों वहीं भारत की अगर हम बात करें तो भारत में विभिन्न प्रकार की चुनाव प्रक्रिया को अपनाया गया है। विभिन्न प्रकार क्यों बोला मैंने, बेसिकली तो दोस्तों आम चुनाव ही, आम चुनाव अर्थात की अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली को ही अपनाया गया है, है ना, आम चुनाव को अपनाया गया है, जो कि आम चुनाव के अंतर्गत दोस्तों, आम चुनाव के अंतर्गत जो हमारे लोकसभा, विधानसभा या स्थानीय चुनाव होते हैं उनको विशेष रूप से इसमें महत्व दिया गया है। इसके अलावा और भी कुछ चुनाव होते हैं जैसे राष्ट्रपति के लिए, उपराष्ट्रपति के लिए, है ना, या फिर कहें कि लोकसभा अध्यक्ष के लिए। तो इस प्रकार से अन्य वो अन्य चुनाव होते हैं। इन सब पर दोस्तों हम चर्चा करेंगे आज के ही सेशन में। और निर्वाचन आयोग के इन चुनावों को लेकर के क्या, किस प्रकार की विशेष शक्तियां इसके पास में होती है, किस प्रकार से ये निर्वाचन आयोग इन चुनावों को संपन्न करवाता है, ये सारी चर्चा हम इसके अंतर्गत ही आज करने वाले हैं। निर्वाचन व्यवस्था लोकतांत्रिक व्यवस्था का एक प्राण कह सकते हैं दोस्तों, क्योंकि लोग जहां जिस शासन व्यवस्था में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया गया हो, उस शासन व्यवस्था में उस शासन व्यवस्था में निर्वाचन व्यवस्था का एकदम ट्रांसपेरेंट होना बहुत आवश्यक है। इसीलिए इसे लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का प्राण कहा गया है। प्रत्येक शासन व्यवस्था, चाहे विश्व की कोई सी भी शासन व्यवस्था हो, चाहे वो राजतंत्रात्मक हो, चाहे वो साम्यवादी हो, चाहे वो लोकतंत्र हो, कोई सी भी शासन व्यवस्था हो, प्रत्येक शासन व्यवस्था में एक चुनाव की प्रक्रिया को अवश्य अपनाया गया है, उसको महत्व दिया गया है। निर्वाचन प्रक्रिया तथा उस प्रक्रिया का संचालन करने वाली जो मशीनरी होती है वो लोकतांत्रिक व्यवस्था की बुनियादी आधार होता है। वही मशीनरी अर्थात की निर्वाचन आयोग, एक निर्वाचन की प्रक्रिया। भारत एक लोकतांत्रिक शासन प्रणाली वाला देश है जहां केंद्र, प्रदेश अर्थात राज्य और स्थानीय स्तर पर आए दिन अर्थात कि एक निश्चित समय के अनुसार एक चुनाव प्रक्रिया को अपनाया जाता है, चुनाव होते रहते हैं। नागरिक मताधिकार के माध्यम से ऐसी सरकार को बदल सकते हैं जो उनकी इच्छाओं का सम्मान नहीं करती, अर्थात कि नागरिकों की इच्छा के अनुसार या नागरिकों की आवश्यकता के अनुसार शासन नहीं चला पाती, ऐसी सरकार को वो अपने मताधिकार के माध्यम से प्रत्येक पांच साल में सरकार को गिरा करके नई सरकार की स्थापना वो कर सकती है। भारत जैसे देश में निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से लोकमत की अभिव्यक्ति है, अप्रत्यक्ष रूप से लोकमत की अभिव्यक्ति है। ये शब्द कहां से आया दोस्तों? ये वही शब्द है जो अप्रतिनिध्यात्मक, प्रतिनिध्यात्मक लोकतांत्रिक व्यवस्था जिसे हम भारत में अपनाए हैं संसदीय शासन प्रणाली के अंतर्गत प्रतिनिध्यात्मक लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था। प्रतिनिध्यात्मक मतलब क्या कि जनता प्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करके वो लोकसभा में शासन व्यवस्था संचालित करने के लिए भेजती है। तो अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से जनता अप्रत्यक्ष रूप से शासन करती है। क्लियर है ना? तो ये हुई दोस्तों इसकी व्याख्या, अर्थात कि लोकतंत्र शासन व्यवस्था के अंतर्गत निर्वाचन आयोग का किस प्रकार से महत्व दिया गया है और क्या महत्व इसका है, इसको लेकर के एक व्याख्या इसमें एक सामान्य तथ्य था इसका। दोस्तों अब हम बात करेंगे कि जिस निर्वाचन आयोग की हम चर्चा कर रहे हैं उसका आखिर में गठन होता कैसे है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इसको एक बात एक पूरी तरह से एक मस्तिष्क में ये बात क्लियर होनी चाहिए कि निर्वाचन आयोग अन्य संस्थाओं की तरह नहीं है जिसे संसद ने या लोकसभा ने या कार्यपालिका ने उसका डेवलप किया हो या बनाया हो, बल्कि निर्वाचन आयोग हमारे संविधान निर्माता निर्वाचन आयोग के महत्व से बहुत अच्छे से परिचित थे। क्यों? क्योंकि हमारे यहां पर संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया जिसके तहत लोकतंत्र को विशेष महत्व दिया गया है। अब लोकतंत्र शासन प्रणाली में सबसे ज्यादा महत्व किसका होगा? तो निर्वाचन आयोग का ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहां पर चुनाव के माध्यम से सरकार बनाएगा कोई भी राजनीतिक दल। तो अगर उस राजनीतिक दल का या फिर कहे कि जो राजनीतिक दल सत्तारूढ़ है अर्थात जिसकी सरकार है, उसका अगर निर्वाचन आयोग पर दबाव होगा, प्रभाव होगा, तो वो अपने अनुसार निर्वाचन करवा लेगा। जिसके कारण से क्या हुआ दोस्तों कि वो सरकार जो भ्रष्ट सरकार भी हो सकती है, निरंकुश सरकार भी हो सकती है, वो सरकार कभी भी शासन से पृथक नहीं होगी, अर्थात कि उसका शासन व्यवस्था जो है अपने इच्छा के अनुसार संचालित करने लगेगा, है ना। इस कारण से संविधान निर्माताओं ने निर्वाचन आयोग को संसद या कहें कि सरकार के पूर्ण प्रभाव से पूरी तरह से स्वतंत्र रखा है। जैसा कि हमारे संविधान में न्यायपालिका को पूरी तरह सरकार से अलग रखा गया है, स्वतंत्र रखा गया है, अर्थात कि न्यायपालिका पर सरकार का कोई कंट्रोल नहीं है। उसी प्रकार से सरकार का किसी भी प्रकार से सरकार का जो है निर्वाचन आयोग पर भी किसी प्रकार का कोई कंट्रोल नहीं है। यही निर्वाचन आयोग दोस्तों आम चुनाव भी करवाता है, आम चुनाव भी करवाता है। साथ ही साथ में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, राज्यसभा के सदस्य, विधानमंडलों के सदस्य, इन सबका निर्वाचन का कार्य भी निर्वाचन आयोग के माध्यम से ही होता है। अर्थात इसका अर्थ इसका यह है कि निर्वाचन भारत में जितने भी निर्वाचन होते हैं प्रत्येक निर्वाचन का संचालन निर्वाचन आयोग के द्वारा ही किए जाते हैं। अब इस पूरी प्रोसेस के अंदर दोस्तों हमें तीन बातें विशेष रूप से समझनी है। सबसे पहले तो देखना है कि इस निर्वाचन आयोग के लिए या निर्वाचन आयोग के संविधान में क्या प्रावधान किए गए, संविधान में क्या प्रावधान किए गए, संविधान के अंतर्गत क्या प्रावधान किए गए हैं।
है ना। पहला तो देखना है हमें कि संविधान में इस निर्वाचन आयोग को लेकर क्या प्रावधान किए गए, दूसरा देखना है कि इसकी व्यवहारिक स्थिति क्या है, निर्वाचन आयोग का जो प्रावधान है संविधान में क्या उसी प्रकार से चल रहा है या व्यवहारिक रूप से इसका अर्थ बदल चुका है, वो देखना है। इसके अलावा इसके कार्य क्या है, निर्वाचन आयोग के कार्य क्या है, इन तीनों बातों पर हम एक एक करके दोस्तों विशेष रूप से चर्चा करनी ही होगी अगर हमें निर्वाचन आयोग को पूरे विस्तार से समझना है तो। आइए सबसे पहले हम देखते हैं संविधान में इसके लिए क्या प्रावधान किए गए हैं। तो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक तीन सौ चौबीस के अंतर्गत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के अंतर्गत प्रावधान किया गया है कि निर्वाचनों का निरीक्षण करना, जो चुनाव होते हैं देश में उनका निरीक्षण करने का कार्य, उनको निर्देशित करने का कार्य या उन पर नियंत्रण करने का जो कार्य है वो निर्वाचन आयोग का होगा। वो निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो होगा और अन्य उतने निर्वाचन आयुक्त तो होंगे जितने कि राष्ट्रपति समय समय पर मनोनीत करे। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, यहां तक का वाक्य क्या मतलब क्या हुआ कि जो जिस निर्वाचन आयोग की हम बात कर रहे हैं, इस निर्वाचन में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो होगा ही होगा, इसके अलावा अन्य निर्वाचन आयुक्त भी हो सकते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त का सपोर्ट करने के लिए। लेकिन ये कितने होंगे, अन्य निर्वाचन आयुक्त कितने होंगे, ये डिसीजन लेना छोड़ दिया है राष्ट्रपति के ऊपर कि राष्ट्रपति समय के अनुसार, समय और परिस्थिति के अनुसार जितने उचित समझे उतने मनोनीत कर सकते हैं। लेकिन ये अपनी इच्छा से मनोनीत नहीं करेंगे, बल्कि संसद के एक विशेष विधि के माध्यम से इनको मनोनीत किया जाएगा, है ना, जो कि संसद से भी पूरी तरह स्वतंत्र होंगे। संसद इनका, इनके लिए विशेष विधि का निर्माण करेगी, अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए एक विधि बनाएगी संसद, लेकिन विधि बनाने के बावजूद भी संसद से ये निर्वाचन आयुक्त पूरी तरह स्वतंत्र रहेंगे। तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति संसद द्वारा निर्मित किसी विधि के अधीन रहते हुए राष्ट्रपति द्वारा इनकी, इनको मनोनीत किया जाएगा। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को सिद्ध कदाचार या असमर्थता के आधार पर ही अपने पद से हटाया जा सकता है। नियुक्ति के बाद, नियुक्ति के बाद मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्तों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। मतलब क्लियर हुआ दोस्तों कि जो स्थिति, जो स्थिति संसदीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत अर्थात भारतीय संसद शासन व्यवस्था में जो स्थिति न्यायाधीशों की है, या कहें कि सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश की जो स्थिति है, वही स्थिति निर्वाचन आयोग के आयुक्तों की है। क्लियर है? मतलब आप ये समझ सकते हैं कि संविधान में जो स्थिति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की है, वही स्थिति निर्वाचन आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त की है, और जो स्थिति सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की है, वही स्थिति निर्वाचन आयोग में अन्य जो न्याय, अन्य जो निर्वाचन आयुक्त है उनकी स्थिति है, मतलब समान है। और जिस जिस स्थिति से या कहें कि जिस प्रक्रिया के माध्यम से न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, मुख्य सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, उसी प्रक्रिया के माध्यम से ही निर्वाचन आयोग के मुख्य न्यायाधीश को हटाया जा सकता है, अन्यथा नहीं। तो ये स्थिति हमको बताती है, अर्थात संविधान का ये प्रावधान हमें दिखाता है कि निर्वाचन आयोग के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश जो है वो संसद से या सरकार से पूरी तरह से स्वतंत्र है। एक बात खुद सोच के देखिए, अगर निर्वाचन आयोग मुख्य आयुक्त या अन्य जो आयुक्त है अगर ये संसद से स्वतंत्र नहीं होंगे तो इस आयोग, निर्वाचन आयोग में वही सदस्य आएंगे जो सरकार के हिमायती होंगे, और जो सदस्य सरकार के हिमायती होंगे वो सिर्फ सरकार का ही पक्ष लेंगे, मतलब उसी राजनीतिक दल का पक्ष लेंगे जिसके द्वारा वो नियुक्त होकर आए हैं, है ना। तो इस प्रकार से तो पूरी अव्यवस्था फैल जाएगी सरकार में, शासन व्यवस्था में। तो इसी कारण से हमारे संविधान निर्माताओं को बहुत अच्छे से इसका महत्व पता था, इसी कारण से इन्होंने सर्वोच्च न्यायालय की या उच्च न्यायालय की तरह ही निर्वाचन आयोग को भी पूरी तरह से स्वतंत्र रखा है। अच्छा, व्यवहारिक स्थिति क्या है दोस्तों? अगर व्यवहारिक स्थिति की हम बात करें तो 1951 में, 1951 में पहली बार पहली बार निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। तो तब से लेकर के उन्नीस सौ तिरानवे तक, 1993 तक एक सदस्य मात्र काम करता रहा, एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त आयुक्त ही कार्य करता रहा। लेकिन दोस्तों संसद ने एक नई विधि बना करके कुछ परिवर्तन करे उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993 में कुछ परिवर्तन करे, एक अधिसूचना जारी करके, और वहां पर उन्होंने अन्य जो एक दलीय या कहें कि एक सदस्यीय जो निर्वाचन आयोग था उसको बहुसदस्यीय निर्वाचन आयोग बना दिया, मतलब कि इसमें दो और सदस्यों की नियुक्ति कर दी। पहले एकमात्र एकमात्र जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हुआ करते थे, तो इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ तिरानवे तक अकेले ने कार्य किया, लेकिन इनके सपोर्ट के लिए दो सदस्य इन्होंने और मनोनीत करवा दिए, ठीक है ना। तो इसके अनुसार मुख्य आयोग के जो मुख्य चुनाव आयुक्त के अतिरिक्त दो अन्य चुनाव आयुक्त इसमें शामिल हो चुके थे। क्लियर है। नेक्स्ट अगर दोस्तों हम बात करें कि चुनाव आयोग के कार्य क्या क्या है, तो इसके विभिन्न प्रकार के कार्य हैं। कार्यों पर सेपरेटली आपसे प्रश्न इस टॉपिक पर पूछा जाता है कि चुनाव आयोग के या चुनाव आयोग के कार्य क्या क्या है, कार्य बताइए। तो दोस्तों सबसे पहला इनका कार्य है परिसीमन करना। किसका? क्षेत्रों का परिसीमन करना। क्षेत्रों का मतलब कि किस वार्ड में कितने आ, किस वार्ड कौन, मतलब किस वार्ड के कितने कितना क्षेत्र जो है आ, किस सांसद को जाता है, है ना। तो सांसदों के अनुसार या विधायकों के अनु, के क्षेत्र के अनुसार उसका पूरा परिसीमन करना, उस क्षेत्र का परिसीमन करना, ये इसका चुनाव आयोग का पहला कार्य है, जो प्रमुख कार्य है, जिससे कि जो गेरीमेंडरिंग जो गेरीमेंडरिंग की जो समस्याएं होती है उन समस्याओं से इनको बचाता है, चुनाव को बचाता है, चुनाव में फैलने वाली अव्यवस्थाओं से इसको बचाता है, क्षेत्रों का परिसीमन, क्षेत्रों के परिसीमन के द्वारा, है ना। मतलब सिंपल सा है यार कि जैसे कोई विधायक है, है ना, अगर विधानसभा स्तर पर चुनाव हो रहा है तो वहां विधायक होंगे, और अगर लोकसभा स्तर पर चुनाव हो रहे हैं तो वह सांसद होंगे। तो जब इनके चुनाव होते हैं तो किस सांसद का कितना क्षेत्र होगा, इसका डिसीजन कौन लेता है दोस्तों? तो वो सांसद या विधायक नहीं लेते हैं और ना को सरकार लेती है, बल्कि इसका डिसीजन लेता है चुनाव आयोग। ठीक है, इसीलिए कहा गया है कि चुनाव आयोग का सबसे पहला कार्य है क्षेत्रों का परिसीमन करना। ठीक, उसके बाद में दूसरा जो कार्य होगा मतदाता सूचियां तैयार करना। भाई चुनाव से पहले सबसे प्रमुख कार्य जो होता है, सबसे प्रमुख कार्य होता है मतदाता सूचियां तैयार करना। प्रत्येक चुनाव से पहले चुनाव आयोग का यह कार्य होता है कि वो जिस क्षेत्र में चुनाव होने वाले हैं उस क्षेत्र की मतदाता सूची तैयार करे, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो, चाहे वो विधानसभा चुनाव हो, चाहे वो स्थानीय चुनाव हो। स्थानीय चुनाव के अंतर्गत आपके जो है ग्रामीण स्तर पर बात की जाए तो सरपंच के चुनाव होते हैं, है ना। शहरी स्तर पर बात की जाए तो नगर निगम के या नगर निगम के चुनाव होते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों कि कोई क्यों मतलब किसी भी प्रकार कोई सा भी चुनाव हो, सभी चुनावों में मतदाता सूची तैयार करना ये इसका प्रमुख और महत्वपूर्ण कार्य होता है। नेक्स्ट इसका कार्य है कि राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना। राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान, कौन सा राजनीतिक दल जो है स्थानीय राजनीतिक दल कहलाएगा, कौन सा राज्य स्तरीय कहलाएगा, कौन सा जो है नेशनल स्तर का होगा, है ना, राष्ट्रीय स्तर का कौन सा राजनीतिक दल होगा, तो इनको मान्यता प्रदान करने का कार्य भी चुनाव आयोग का ही होता है। इस सबके अलावा इस सबके अलावा दोस्तों इन दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह चुनाव चिन्ह देने का कार्य भी यही चुनाव आयोग ही करता है, है ना। एक सिंपल सी छोटी छोटी टर्म है, इनको तो कोई समझाने से कोई ज्यादा मतलब मेरे अनुसार तो समझाने की इनको आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि चुनाव चिन्ह प्रदान करना, है ना। इसमें समझाने की आवश्यकता क्या है दोस्तों, ये दो लाइन के डिस्क्रिप्शन है, पढ़ लेंगे, आपको क्लियर समझ आ जाएगा। तो जो भी राजनीतिक दल होते हैं जो चुनाव लड़ते हैं तो उनका एक विशेष रूप से एक चुनाव चिन्ह होता है, तो वो चुनाव चिन्ह ये स्वयं नहीं लेते ना कोई सरकार देती है। कौन देता है फिर इनको? तो इनको देता है दोस्तों निर्वाचन आयोग ही देता है, ठीक है ना। तो इसके अलावा इनके कुछ अन्य कार्य भी होते हैं जो महत्वपूर्ण कार्य हैं। अन्य कार्यों के अंतर्गत इनके आएंगे, अन्य कार्यों के अंतर्गत आचार संहिता तैयार करना, है ना। चुनाव से पहले आपने देखा होगा कि चुनाव के कुछ दिन पहले से आचार संहिता लग जाती है, है ना। इसके अलावा जो सरकारी न्यूज चैनल है, आकाशवाणी या दूरदर्शन जो चैनल है, इन पर चुनाव का प्रचार करने की सुविधाएं इनको राजनीतिक राजनीतिक दलों को प्रोवाइड करना। इसके अलावा उम्मीदवारों के द्वारा कितना व्यय किया जाएगा, कितना खर्च किया जाएगा, वो राशि निश्चित करना कि एक व्यक्ति, एक सांसद या एक विधायक सिर्फ इतना पैसा खर्च कर सकता है चुनाव प्रचार के द्वारा दौरान, तो ये राशि निश्चित करना भी चुनाव आयोग का ही कार्य है। इसके अलावा मतदाताओं को राजनीतिक प्रशिक्षण देना, जो मतदाता होते हैं, जो चुनाव जैसे आप हम जैसे लोग जो है ना अपने मत का प्रयोग करते हैं, तो उनको इस प्रकार का प्रशिक्षण देने का कार्य भी चुनाव आयोग ही करता है। मतलब वोट डालने से संबंधित जितने प्रकार के भी जो एड आते हैं, जो जितने भी जो सामाजिक रूप से प्रोग्राम किए जाते हैं, वो सारे कार्य निर्वाचन आयोग का ही के द्वारा ही या उसके नेतृत्व में ही किए जाते हैं। इसके अलावा चुनाव याचिकाएं आदि के संबंध में सरकार को आवश्यक परामर्श देना, है ना। तो इन सबके अतिरिक्त आयोग से यह अपेक्षा की जाती है कि समय समय पर सरकार को वह अपने कार्यों के संबंध में प्रतिवेदन देता रहे और चुनाव प्रक्रिया में सुधार के लिए सुझाव देता रहे, ठीक है। क्योंकि जो चुनाव से संबंधित जितनी भी जो भी मतलब विधियां होती है, जो भी सुधार के लिए जो भी कार्य करने हैं, जो कदम उठाने हैं, वो सारे कदम उन सबसे संबंधित जो विधि होती है दोस्तों, उस विधि का निर्माण संसद के द्वारा किया जाता है। तो उसमें चुनाव आयोग के चुनाव आयोग ही ये तय करता है कि चुनाव की जो प्रक्रिया है, कहां पर इसमें दोष है या कहां पर क्या सुधार किए जाना चाहिए, कहां पर क्या परिवर्तन किया जाना चाहिए, ये सारा जो पता होता है, जो नॉलेज होता है, जानकारी होती है, वो निर्वाचन आयोग के पास होती है। लेकिन इसमें सुधार करने का जो अधिकार होता है वो संसद के पास में है। तो सरकार को अर्थात संसद को ये समय समय पर अपने प्रतिवेदन के माध्यम से, अपने सुझावों के माध्यम से सरकार को ये सुझाव देता रहे कि कहां पर क्या इसमें परिवर्तन करना है, क्या सुधार करने हैं, इन सभी कार्यों के अतिरिक्त, ठीक है ना। तो इन सभी के अध्ययन के बाद में हम ये तो निश्चित रूप से समझ चुके हैं कि निर्वाचन आयोग का बिल्कुल सुप्रीम जो हमारे सर्वोच्च न्यायालय है उसी की तरह एक पृथक भूमिका है जो पूरी तरह से स्वतंत्र है, स्वतंत्र होकर के कार्य करती है ये, है ना। तो स्वतंत्रता के लिए अब स्वतंत्र अपने आप तो नहीं है भाई, सरकार ने, राजनीतिक दलों ने कई बार इस पर भी प्रहार किया होगा, अर्थात कि ये प्रयास किया होगा कि निर्वाचन आयोग पर थोड़ा सा दबाव बना लिया जाए संसद के द्वारा, सरकार का थोड़ा सा दबाव रहे, अगर निर्वाचन आयोग पर थोड़ा बहुत दबाव रहेगा सरकार का तो जो भी निर्वाचन होंगे वो अपने हित में होंगे। तो इस प्रकार के प्रयास तो सौ प्रतिशत किए गए होंगे। तो इन प्रयासों से, राजनीतिक दलों की इन प्रयासों से संविधान निर्माता पहले से ही परिचित थे, उनको पता था कि जो भी संगठन, जो भी राजनीतिक दल सरकार में सत्तारूढ़ होगा वो ये प्रयास जरूर करेगा कि निर्वाचन आयोग पे वो अपना प्रभाव जमा ले। तो वो राजनीतिक दल उस पर प्रभाव ना जमा पाए, इसके लिए निर्वाचन जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने प्रयास किया था और इसीलिए उसको पहले से ही संवैधानिक निकाय बनाते हुए पूरी तरह स्वतंत्र रखा गया था, है ना। तो क्या स्वतंत्रता दी गई थी उसको संविधान में निर्वाचन आयोग को, जरा इस पर भी एक छोटा सा अध्ययन कर लेते हैं, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। भारत में निर्वाचन आयोग एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है। भारत में जहां हम निर्वाचन आयोग की बात करते हैं तो दोस्तों ये एक संवैधानिक निकाय है। संवैधानिक निकाय, संवैधानिक निकाय मतलब कि जिसका गठन संविधान ने स्वयं किया हो, जिसे संसद के किसी विधि के लिए नहीं छोड़ा गया हो, बल्कि संविधान में उसका उल्लेख किया गया हो, वो निकाय संवैधानिक निकाय कहलाता है। तो निर्वाचन आयोग भी ऐसा ही संवैधानिक निकाय है। संविधान इस बात को सुनिश्चित करता है कि उच्चतम और उच्च न्यायालय की तरह बिना किसी के हस्तक्षेप के स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से निर्वाचन आयोग अपना कार्य करता रहे। इसकी स्वतंत्रता के लिए कुछ प्रावधान किए गए, जैसे कि निर्वाचन आयोग एवं संवैधानिक एवं संवैधानिक संस्था, अर्थात कि इसका निर्माण संविधान ने किया है।
क्या कहा कि निर्वाचन आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है, एक संवैधानिक संस्था है जिसका निर्माण किसने किया है? संविधान ने किया है। इसका निर्माण कार्यपालिका या संसद ने नहीं किया। दूसरा है कि मुख्य और अन्य आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा होगी। इसके अलावा मुख्य चुनाव आयुक्त को महाभियोग जैसी प्रक्रिया से ही हटाया जा सकता है, अन्य किसी प्रकार से नहीं हटाया जा सकता। इसके अलावा मुख्य चुनाव आयुक्त का जो दर्जा है वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समान है। मुख्य और अन्य आयुक्तों का जो वेतन होता है वो भारत की संचित निधि पर आधारित होता है, जिसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये प्रावधान करके, इसके अलावा और भी कई सारे प्रावधान हैं हालांकि, तो इन प्रावधानों के माध्यम से ही निर्वाचन आयोग को सरकार के हस्तक्षेप से पूरी तरह स्वतंत्र बना दिया गया, ठीक है ना। और इसी कारण से दोस्तों आज निर्वाचन आयोग तो भारत में आज जो निर्वाचन आयोग है जो निर्वाचन करवाता है वो पूरी तरह स्वतंत्र रूप से अपनी कार्यकुशलता का प्रदर्शन कर रहा है, निष्पक्षता के साथ में पूरी ईमानदारी से आज निर्वाचन संपन्न करवा रहा है, किसी भी राजनीतिक दल के किसी भी प्रकार के हस्तक्षेप में नहीं है, ठीक है ना। तो अभी तक अभी तक भारत में हुए लोकसभा चुनावों में आयोग के चुनौतीपूर्ण कार्य को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि निर्वाचन क्षेत्रों में परिसीमन को परिसीमन से लेकर के निर्वाचन अधिनिर्णय तक के सभी कार्य चुनाव आयोग ने पूरी कार्यकुशलता, निष्पक्षता और पूरी ईमानदारी के साथ में संपन्न किए हैं, ठीक है। तो इस पूरे अध्ययन के माध्यम से दोस्तों हम स्पष्ट रूप से इतना तो समझ चुके हैं कि निर्वाचन आयोग एक ऐसा संवैधानिक निकाय है जो सरकार से पूरी तरह से स्वतंत्र है, अर्थात कार्यपालिका से पूरी तरह स्वतंत्र है। मतलब इसके जो चुनाव आयुक्त हैं और अन्य चुनाव आयुक्त हैं वो सभी अपने और एक विधि के माध्यम से संविधान में जिस भाव से इस आयोग का गठन किया गया था उसी भाव से और उसी ईमानदारी से ये अपना कार्य करते हैं। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश कार्य करते हैं सरकार के बिना किसी प्रभाव में आकर के, है ना। इस तरह से सरकार का इस पर भी कोई प्रभाव नहीं है। अगर प्रभाव होता तो हमारी व्यवस्था पूरी तरह से अपंग हो जाती। क्लियर है? तो दोस्तों इस तरह से हमारा आज का सेशन होता है कंप्लीट निर्वाचन आयोग वाला। नेक्स्ट सेशन में हम बात करेंगे, अगले सेशन में हम बात करेंगे केंद्रीय लोक सेवा आयोग की, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की, है ना, जिसे कि हम शॉर्ट में यूपीएससी बोलते हैं। तो उसको भी एक पूरे इसी प्रकार से व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे दोस्तों, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एंड तक बने रहने के लिए। Thank you so much.